jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना मरीज में गिरावट पर मृत्यु दर अधिक। Jharkhand में कोरोना के सत्रह सौ पचपन नए केस मिले हैं, जो Ranchi से छह सौ, पूर्वी सिंहभूम दो सौ छिहत्तर, बोकारो बयासी, हजारीबाग तेरह, धनबाद सैंतीस, रामगढ़ तेरह, पश्चिमी सिंहभूम बावन, कोडरमा सत्ताईस, पलामू बत्तीस, देवघर पचपन, गुमला बत्तीस, गिरिडीह चौदह, खूंटी पंद्रह, सिमडेगा एक सौ चौंतीस, लोहरदगा सोलह, सरायकेला खरसावां छप्पन, गढ़वा अट्ठाईस, चतरा पचहत्तर, लोहरदगा उन्नीस, गोड्डा तेईस, dumka एक सौ तेरह, जामताड़ा दस, साहेबगंज उनतीस और पाकुड़ से चार मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में अड़तीस सौ अट्ठासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, वहीं नौ मरीज की मौत हुई है। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या इक्कीस हज़ार छः सौ इकतीस है। Jharkhand के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: Ranchi नौ हज़ार आठ सौ पाँच, पूर्वी सिंहभूम तीन हज़ार आठ सौ पैंतीस, बोकारो छः सौ आठ, हजारीबाग ग्यारह सौ बहत्तर, धनबाद चार सौ पचास, रामगढ़ तीन सौ चौरानवे, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ चौबीस, कोडरमा तीन सौ सत्ताईस, पलामू छः सौ तीस, देवघर चार सौ उनतीस, गुमला दो सौ पचहत्तर, गिरिडीह अंठानवे, खूंटी तीन सौ चौरानवे, सिमडेगा तीन सौ पाँच, लातेहार दो सौ दस, सरायकेला खरसावां पाँच सौ तेरह, गढ़वा एक सौ अंठानवे, चतरा छः सौ सत्ताईस, लोहरदगा दो सौ तेरह, गोड्डा चार सौ अड़तीस, dumka चार सौ बारह, जामताड़ा इकसठ, साहेबगंज एक सौ बयासी, पाकुड़ में अंठानवे मरीज एक्टिव हैं। Jharkhand में पंचायत चुनाव फरवरी में घोषणा और मार्च तक चुनाव। Jharkhand में पंचायत चुनाव की घोषणा अगले महीने कर दी जाएगी और चुनाव मार्च में करा लिए जाने की संभावना है। बता दें ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने बताया कि चुनाव को लेकर होने वाली आवश्यक प्रक्रिया तय हो गई है। यह लक्ष्य रखा गया है कि मार्च तक चुनाव करा लिए जाएंगे। इस दिशा में तेजी से कार्रवाई की जा रही है। वहीं मंत्री ने कहा कि पहले कोविड नाइन्टीन के कारण पंचायत चुनाव नहीं कराया जा सका। प्रक्रियाओं को पूरी करने में जुटी है सरकार। बता दें पंद्रह फरवरी के बाद कभी भी चुनाव की घोषणा हो सकती है। Jharkhand में कोरोना घट रहा, जनवरी के दूसरे हफ्ते गुजरा पीक। तीसरी लहर के दौरान Jharkhand में जनवरी का दूसरा सप्ताह कोरोना का पीक माना जा रहा है। बता दें इन दो सप्ताह में संक्रमण दर पाँच प्रतिशत से अधिक थी। हालांकि पंद्रह जनवरी के बाद केस कम होने लगे हैं। अब विशेषज्ञ पंद्रह जनवरी के आसपास ही राज्य में तीसरी लहर का पीक मान रहे हैं। वजह है कि हाल के दिनों में नए मामले में कमी देखी गई है। बता दें सत्रह से इक्कीस जनवरी के बीच संक्रमण दर तीन पॉइंट सात आठ प्रतिशत पर आ गई है। हालांकि दिसंबर में संक्रमण दर जीरो पॉइंट एक पाँच प्रतिशत थी।
Jharkhand के स्कूलों में पहली बार हाई स्कूलों में नियुक्त होंगे कंप्यूटर शिक्षक। Jharkhand राज्य के एक सौ नवासी उत्क्रमित उच्च विद्यालयों में दो हजार उनासी शिक्षकों और कर्मचारियों के पद सृजित होंगे। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने पद सृजन के प्रस्ताव पर सहमति दे दी है। विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के साथ साथ शिक्षक, लिपिक और आदेशपाल के भी पद सृजित होंगे। बता दें, राज्य गठन के बाद से पहली बार स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षक के पद का भी सृजन हो रहा है। बता दें, राज्य के हाई स्कूलों में अब तक कंप्यूटर शिक्षक का पद सृजन नहीं था। इन विद्यालयों को मध्य विद्यालय से हाई स्कूल में अपग्रेड किया गया था। हाई स्कूलों में शिक्षकों के पद सृजन को लेकर कमेटी बनी थी। Jharkhand के सभी जिलों में हो रही बारिश। Jharkhand में इस समय कड़ाके की ठंड पड़ रही है। बता दें, सभी जिलों में झमाझम बारिश हो रही है। बारिश का यह सिलसिला देर रात से ही जारी है। बारिश के कारण बाजार में आम दिनों की तरह आज चहल पहल नहीं दिखाई दे रही है। बता दें, सड़कों पर वाहन आम दिनों की तुलना में बेहद कम चल रहे हैं। जहां तहां लोग अलाव जलाकर ठंड से बचने का भी प्रयास कर रहे हैं। बता दें, ठंड इस दर बढ़ गई है कि लोग अपने घरों में दुबके हुए हैं। मौसम विभाग ने कहा है कि आने वाले दिनों में भी मौसम खराब रहेगा। धान खरीद केंद्र में धान उठाव नहीं होने से खरीदारी बंद। कोडरमा जिले में धान क्रय केंद्र धान उठाव के अभाव के कारण बंद हो गया है। बता दें, सभी उनतीस पैक्स गोदाम धान से भर चुका है। अब जल्द पैक्सों से धान उठाव नहीं होने से भारी नुकसान की चिंता पैक्स संचालकों का सता रहा है। उधर जिला सहकारिता पदाधिकारी लोकनाथ महतो की अध्यक्षता में पैक्स प्रतिनिधियों की बैठक सह प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। बता दें, बैठक में पैक्सों में धान के रख रखाव को लेकर जरूरी दिशा निर्देश भी दिया गया। ऑनलाइन क्लास कर रहा था बच्चा और खाते से उड़े लाखों रुपए। Ranchi सहित Jharkhand के अलग अलग जिलों में साइबर अपराध का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। बता दें, पुलिस की कार्रवाई के बावजूद साइबर अपराध रुकने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं अब साइबर अपराधियों ने लोगों से ठगी का एक ऐसा तकनीक निकाल लिए हैं जिसे सुनकर किसी के भी होश उड़ जाएंगे। बता दें, अब साइबर ठग स्कूली बच्चों के माध्यम से ठगी करने लगे हैं, जिसमें बच्चों की ऑनलाइन क्लास उनका सबसे बड़ा हथियार साबित हो रहा है। मामला Ranchi जिले के लालपुर का है। बता दें, पीड़िता राम विनय राम ने बताया कि उनका बच्चा मोबाइल से ऑनलाइन क्लास कर रहा था। इसी दौरान उसके मोबाइल पर गेम खेलने का ऐड आया। जैसे ही बच्चे ने उस लिंक पर क्लिक किया, पीड़िता के खाते से एक लाख सत्ताईस हजार रुपये निकल गए। आरक्षण को लेकर मंत्री मिथिलेश ठाकुर को सौंपा ज्ञापन। पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिलाने के उद्देश्य से वैश्य मोर्चा का एक प्रतिनिधिमंडल ने सूबे के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर से मिलकर आवेदन सौंपा। बता दें, वैश्य मोर्चा के लोगों ने मंत्री से कहा कि सभी लोग आरक्षण दिया जा रहा है, लेकिन वैश्य लोगों को आरक्षण नहीं मिल रहा है। वैश्य समाज द्वारा लगातार आवाज़ उठाया जा रहा है, लेकिन हम लोगों की आवाज़ को दबा दिया जाता है। बता दें, समाज के लोगों ने मंत्री से कहा कि आपसे उम्मीद है कि पिछड़े वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण और वैश्य आयोग के गठन को लेकर मुख्यमंत्री से बात करेंगे।
Ranchi में गणतंत्र दिवस से पहले बढ़ाई गई सुरक्षा व्यवस्था। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस और सरस्वती पूजा पर राजधानी की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर Ranchi पुलिस सतर्क है। बता दें, सुरक्षा में किसी प्रकार की खामी न रहे, इसको लेकर शनिवार को सिटी एसपी सौरभ ने राजधानी के डीएसपी व थानेदारों के साथ बैठक की। बैठक में सिटी एसपी ने हर हाल में सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद रखने का निर्देश दिया। बता दें, थानेदारों को अपने अपने इलाके के पेट्रोलिंग पार्टी और गश्ती दल पर नजर रखने को कहा गया। एकलव्य विद्यालय में स्थानीय बच्चों को मिलेगी प्राथमिकता। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय का निर्माण अब सिसई की जगह बीजूपाड़ा के निकट बरहे गांव में कराने का प्रस्ताव ग्रामीणों ने दिया है। बता दें, विद्यालय के निर्माण के लिए बरहे गांव में पंद्रह एकड़ जमीन चिन्हित कर ली गई है। हालांकि सीलागाई में 20 एकड़ जमीन विद्यालय के लिए चिन्हित की गई थी। इसको लेकर बरहे गांव के अखरा में शनिवार को ग्राम प्रधान सोमरा पाहन की अध्यक्षता में ग्राम सभा का आयोजन किया गया। यहां बरहे व बेजांग गांव के ग्रामीणों ने सर्वसम्मति से विद्यालय के निर्माण के प्रस्ताव को पारित कर दिया है। Jharkhand के सैंतीस लाख बच्चे में से मात्र सात लाख की हो रही डिजिटल पढ़ाई। कोरोना संक्रमण की वजह से राज्य में स्कूल बंद है। बता दें, बच्चों की ऑनलाइन क्लास शुरू हो गई है और उन्हें डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराए जा रहे हैं। बावजूद इसके सभी बच्चों तक डिजिटल कंटेंट नहीं पहुंच पा रहा है। बता दें, प्रदेश की पहली से आठवीं के उन्नीस फीसदी बच्चे ही अब तक इससे लाभान्वित हो रहे हैं। राज्य में पहली से आठवीं क्लास में कुल सैंतीस लाख उनासी हजार अठहत्तर छात्र छात्राएं नामांकित हैं, लेकिन डीजी के साथ माध्यम से डिजिटल कंटेंट सात लाख एक हजार तीन सौ चौंतीस छात्र छात्राओं को ही मिल पा रहा है। सप्ताह में पाँच दिन ऑनलाइन क्लास। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को डीजी सात ऐप से जोड़ने और उन्हें डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें, इसमें सप्ताह में पाँच दिन सोमवार से शुक्रवार तक ऑनलाइन क्लास का संचालन करने को कहा गया है। हर दिन हर क्लास की दो दो घंटी ऑनलाइन होगी, एक घंटी पैंतालीस मिनट की होगी। वहीं सोमवार 24 जनवरी से सभी स्कूलों में ऑनलाइन क्लास का संचालन शुरू हो जाए, यह सुनिश्चित करें। बता दें, हर जिले पहली से बारहवीं के लिए रूटीन तैयार कर उसका पालन स्कूलों से सुनिश्चित करवाए। इसके अलावा स्कूल के शिक्षकों और बच्चों के मोबाइल पर गूगल मीट ऐप डाउनलोड करवाएं। साथ ही हर महीने शिक्षकों के साथ संकुल स्तर वर्चुअल माध्यम से इसकी समीक्षा भी करें। गिरिडीह में नक्सलियों ने उड़ाए पुल। गिरिडीह जिले में नक्सलियों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया है। बता दें, गिरिडीह जिले के नचनिया पहाड़ी से नुरंगों के बीच बराकर नदी पर बने पुल को नक्सलियों ने उड़ा दिया है। नक्सलियों ने शनिवार रात विस्फोटक लगाकर इस पुल को उड़ाया है। बता दें, घटना गिरिडीह मुफस्सिल थाना क्षेत्र के सिमरिया पंचायत की है। आधी रात के बाद नक्सलियों ने घटना को अंजाम दिया है। गांडे के पूर्व विधायक जयप्रकाश वर्मा के अथक प्रयास से यह पुल बना था, जिसमें साढ़े तेरह करोड़ की लागत आई थी। इस पुल का विधिवत उद्घाटन भी नहीं हो पाया था, लेकिन आवागमन हो गया था।
बजट 2022-23 से लोहरदगा टोरी लाइन में ट्रेनों की संख्या बढ़ाने की मांग बढ़ी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन वर्ष 2022-23 के लिए 1 फरवरी को संसद में आम बजट पेश करेंगी। बता दें, इस बजट में रेलवे बजट भी शामिल होगा, जिसमें रेलवे की परियोजनाओं और रेलवे यात्री सुविधाओं को लेकर भी वित्त मंत्री बजट प्रस्ताव रखेंगी। मंडलों में विभाजित Jharkhand का दक्षिण पूर्व रेलवे को आने वाले बजट से कई उम्मीदें टिकी है। बता दें, दक्षिण पूर्व रेलवे उपभोक्ता सलाहकार समिति ने Ranchi रेल मंडल से जुड़ी ऐसी कई मांगें रखी है, जिसकी मांग रेलवे बोर्ड, रेल मंत्रालय से यात्री संघ, पीएसी कमेटी और सांसद लगातार करते रहे हैं। धन्यवाद। नक्सलियों द्वारा दो मोबाइल टावर और एक पुल उड़ा दिए जाने के बारे में आपकी क्या राय है? आप हमें अपना सुझाव अवश्य दें। क्या नक्सलियों को ऐसा करना चाहिए या नहीं? आप हमें अपना प्रतिक्रिया अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। Thank you.